So hey guys, welcome back to the channel the Bitcoin Burner. So आज की वीडियो होने वाली है bitcoin और ओवरऑल क्रिप्टो करेंसी मार्केट के बारे में। देखेंगे bitcoin का प्राइस, ऑब्जर्व करेंगे उसको चार्ट्स पे जाके और जानने की कोशिश करेंगे कि कैसा मूवमेंट हमको देखने को मिल सकता है आने वाले दिनों में या आज, और कैसा परफॉर्म कर सकते हैं बाकी सारे ऑल्ट्स, और क्या रीजंस रहे हैं कि bitcoin का प्राइस ऊपर नहीं जा रहा, और जो मेरे को देखने को मिलता है चार्ट्स में सब बताने की कोशिश करूँगा। काफ़ी टेक्निकल वीडियो होने वाली है, इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है। सो कोशिश करें कि वीडियो को पूरा देखें और एंड तक देखें। एंड येस, अगर कंटेंट पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना मत भूलें एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें ताकि सपोर्ट बना रहे। सो टाइम नहीं वेस्ट करते, सीधा शुरू करते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं कॉइन 360 के होम पेज पे हूँ मैं, और bitcoin आपको ग्रीन में देखने को मिल रहा है और जो मार्केट है आपको ओवरऑल ग्रीन में देखने को मिल रही है मेजॉरिटी, जहाँ bitcoin 34,800 के ऊपर ट्रेड कर रहा है और 1.55% से अप है लास्ट 24 आवर्स में। bitcoin की डोमिनेंस लेवल मैंने आपको जैसे बताया कि पिछले दिनों में 48 से लेके 45 के बीच में रेंज कर रही है और जब तक 45 के ऊपर है इसका मतलब है कि जो मनी का फ्लो है वो अभी भी bitcoin के ऊपर है। बट येस, हमको पिछले कुछ टाइम में लास्ट 24 आवर्स में ये देखने को मिला है कि ऑल्ट्स में काफ़ी ज़्यादा राइज आ रहा है और जो मनी का आउटफ्लो है थोड़ा सा bitcoin से बाकी ऑल्ट्स में जाता हुआ दिख रहा है। और अगर मैं क्रिप्टो करेंसी मार्केट कैप पे जाऊँ तो आपको ग्लोबल एक सेकंड रिफ्रेश मारूँ तो जो क्रिप्टो ग्लोबल मार्केट कैप है आपको 1.48 ट्रिलियन डॉलर्स की देखने को मिलती है, जो कि एक पॉजिटिव है, जो कि 2.57% से अप है लास्ट 24 आवर्स में। जो एक मेजर चीज़ जो मेरे को ज़्यादा अट्रैक्ट कर रही है कि मार्केट में थोड़ी मूवमेंट हुई है वो ये है कि जो ट्रेड वॉल्यूम है वो 77 बिलियन डॉलर्स है, जो कि इंडिकेट कर रहा है येस मार्केट में मूवमेंट ज़रूर हो रही है और हमको थोड़ा बहुत देखने को मिली है वॉलेटिलिटी। बात करें अगर bitcoin की तो आपको 34,878 पे देखने को मिल रहा है, एथेरियम 22,388 डॉलर्स पे, और Binance कॉइन भी आपको $300 के ऊपर आराम से ट्रेड करता दिख रहा है। अगर बात करें टॉप गेनर्स की तो टॉप गेनर्स में AXS, जिसने कि कल बहुत खतरनाक रैली दिखाई आपको, बहुत मज़ेदार, और लास्ट 24 आवर्स में 29% से अप है, वो हमको देखने को मिल रहा है। अभी भी लास्ट 24 आवर्स में टॉप पर है। कू कॉइन अभी थोड़ी देर पहले टॉप पे था, वो भी लास्ट 24 आवर्स में 26%, हारमोनी 1 20%, डिसेंट्रल मैना 16% एंड ऐसे करके जो बेसिकली जो मेजर ऑल्ट्स हैं, जो थोड़े अलग से ऑल्ट्स हैं जिस पे लोगों का ज़्यादा ध्यान जाता नहीं है, वो ऑन राइज हैं और देखने को मिल रहा है, अच्छी गेंस मिल रहे हैं उसमें से देखने को। और हमने इसमें से काफ़ी ऑल्ट्स कवर भी किए हुए हैं हमारी पुरानी वीडियोज़ में, तो वो हमने आपको बताया था कि आप बाय कर सकते हैं हारमोनी वन, उसमें बहुत इंपॉर्टेंट कॉइन था, तो अगर आपने बाय किया होगा तो आप प्रॉफिट में ज़रूर हैं। अगर हम बात करें टॉप लूजर्स की तो उसमें हमको देखने को मिला सिंथेटिक्स 9% से डाउन है, कंपाउंड 5%, मेकर 5%, आवे ने काफ़ी अच्छे रिटर्न्स दिए और अब वो 5% से डाउन है, एक सेल ऑफ पॉइंट आ गया। सुशी स्वैप कल बहुत अच्छा दे रहा था गेन, शिबा इनू भी डाउन है, शिबा इनू का शिबा स्वैप आ गया है कह रहे हैं, बाकी मैं चेक करूँगा इसके बारे में, मैंने खास डिटेल्स देखी नहीं है।
सो ये सीन चल रहा है टॉप गेनर्स एंड लूजर्स का। एंड चलते हैं जरा चार्ट पे और देखें कि क्या सीन चल रहा है मार्केट में। तो जो चार्ट वन डे चार्ट है bitcoin का, तो मैं इसमें हम पहले लॉन्गर टाइम फ्रेम से शुरू करेंगे, उसके बाद धीरे धीरे शॉर्टर टाइम फ्रेम पे जाएंगे। तो जैसे कि मैंने आपको बताया था, ये जो एरिया ऑफ रेजिस्टेंस है 34,700 का, ये काफ़ी क्रूशियल होने वाला है और इसके ऊपर क्लोजिंग चाहिए थी, बट अनफॉर्चुनेटली हमको कैंडल क्लोजिंग इसके ऊपर नहीं देखने को मिली। प्रॉबेबली जो कैंडल की विक है वो काफ़ी ऊपर गई थी, 35,000 तक गई थी, बट हमको क्लोजिंग देखने को नहीं मिली और क्लोजिंग हमको देखने को मिली नियर अबाउट 34,200 के एरिया में। और बट अभी जो आज मॉर्निंग में कैंडल स्टिक स्टार्ट हुई है, आज की कैंडल स्टिक 5:30 स्टार्ट हुई है, वो अभी ट्रेड कर रहा है जो है bitcoin 34,900 एरिया के ऊपर एंड बेसिकली 34,700 के ऊपर। एंड अगर हमको इसके ऊपर क्लोजिंग देखने को मिलती है, मतलब आप देख सकते हैं 11 आवर्स 26 मिनट्स रह गए हैं, नियर अबाउट 12 घंटे। इस 12 घंटे में अगर हमको एक देखने को मिलती है मूवमेंट अच्छी और अगर हमको इस कैंडल 34,700 के एरिया के ऊपर देखने को मिलता है, तो हम प्रोबेबिलिटी लगा सकते हैं कि शायद कल हमको जो है bitcoin की मूवमेंट 35 से 36,000 की रेंज में देखने को मिल सकती है। बट यही अगर कैंडल क्लोजिंग इसके नीचे होती है तो फिर शायद हमको एक साइडवेज मूवमेंट जैसे कि हमको देखने को मिल रही है वैसे को देखने को मिले। वन डे चार्ट में बहुत इंपॉर्टेंट बात करना चाहता हूँ। अगर मैं बात करूँ रेजिस्टेंसेस की, तो जो मेजर एक रेजिस्टेंस फेस करेगा 50 मूविंग एवरेज डेली पे बैठा हुआ है 35,900 पे, बेसिकली 35,900 से लेके 36,000 का एरिया। और मैंने आपको ऑलरेडी बताया हुआ है कि ये जो एरिया है यहाँ से bitcoin ऑलरेडी यहाँ पे आप देख सकते हो 4 जुलाई को ऑलमोस्ट गया था और रिजेक्ट हो गया था। उससे पहले हमने इसको 29 जून को ऊपर जाते हुए देखा, बट विक की बनी और वहाँ से जो नीचे आ गया था। बट येस, ये जो एरिया रहेगा बेसिकली जो मैंने मार्क किया हुआ है 35,400 से लेकर 36,000 का एरिया एक बहुत क्रूशियल रेजिस्टेंस एरिया रहेगा जो इसको ब्रेक करना है। एंड 50 डेज़ की मूविंग एवरेज भी यहाँ पे बैठी हुई है। और एक और बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट मैं देखना चाहता हूँ जो मेरे को देखने को मिल रही है, ये अगर मैं इसको हाइड करूँ तो आप ये देख सकते हैं जो 20 डे मूविंग एवरेज है, ये वाली लाइन है जो ग्रीन सी सेम 20 डे की मूविंग एवरेज है वो यहाँ पे बैठी हुई है 34,173 डेली पे। सो अगर हमको कैंडल क्लोजिंग देखने को मिलती है इस एरिया को ऊपर, बेसिकली इस एरिया के ऊपर जो हमको पिछले 1 2 3 तो 2 दिन से देखने को नहीं मिली, अगर यहाँ आपको इसके ऊपर क्लोजिंग देखने को मिलती है तो ये जो सपोर्ट है कंफर्म हो जाएगा। फिर हमारे पास 34,100, 34,000 से लेकर नियर अबाउट 34,200 तक का एरिया एक सपोर्ट एक्ट कर सकता है एंड यहाँ पे हमको एक सपोर्ट मिल सकती है। और bitcoin की जो लेग है ये थोड़ा सा बुलिश जो हो सकता है आने वाले दिनों में, वो हमको देखने को मिल सकता है कि एरिया हमको कल bitcoin 35 से लेकर 36 के एरिया में जाता हुआ दिख सकता है आराम से। बेसिकली इस एरिया में हमको रेंज करता हुआ दिख सकता है और इसको ब्रेक करने की कोशिश करेगा। प्लस यहाँ पे जो डेली में बैठी हुई है मूविंग एवरेज 35,994 पे, ये एक बहुत क्रूशियल एक रेजिस्टेंस एरिया रहने वाला है।
बाकी अब चलते हैं सपोर्ट्स में। अगर डेली की सपोर्ट की बात करूँ तो भाई बहुत मस्त सपोर्ट है ये, जो सपोर्ट प्रूव हुई हुई है और ब्रेक नहीं हुई। बेसिकली हम अगर बात करें 27th के राइस के बाद ये ब्रेक नहीं हुई है और ये कंफर्म सपोर्ट है, क्योंकि 1 जून और 2 जून दोनों को, 1 और 2 जुलाई दोनों को ये रीटेस्ट हो चुकी है और ये जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाली है। 32,699 बेसिकली 32,700 का एरिया जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट एक सपोर्ट जोन रहने वाला है। एंड उसके बाद अगर मैं एक सपोर्ट करूँ जहाँ पे हमको सपोर्ट मिल सकती है और मिलेगी भी, ये रहेगा 33,600 से 33,800 का एरिया, क्योंकि हमने देखा ये जो बेसिकली 1 जुलाई और 2 जुलाई को ये जो है कंफर्म हो गया था 32,700 का एरिया, एक कंफर्म सपोर्ट है। सो ये रहने वाला है जो कुछ सपोर्ट एरियाज और रेजिस्टेंस एरियाज हैं for a longer time frame में। और अगर हम चलते हैं इसके बाद थोड़ा सा अब 4 आवर पे चलते हैं तो 4 आवर पे हमको बेसिकली कंफर्म हो चुका है 34,700 का एरिया सपोर्ट कंफर्म हो चुकी है और ये बेसिकली ऊपर जा रहा है एंड कोशिश कर रहा है कि अब 35,084 या आप लगा लो 35,000 का एरिया ब्रेक करें, जो लो हाईएस्ट देखने को मिला है हमको bitcoin का आज, जो अभी थोड़ी देर पहले इसने अटेन किया था 34,989, सो ऑलमोस्ट 35,000 के पास है। बट 4 our chart पे अगर आप देखो तो यहाँ पे बैठा हुआ है मूविंग एवरेज 200 कैंडल स्टिक्स का, जो कि 35,277 पे बैठा है। सो ये एरिया अगर मैं बात करूँ तो एक सेकंड में बताता हूँ, हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ कर लेते हैं यहाँ पे। सो ये 35,274 के आसपास का जो ये एरिया है, बेसिकली 35,250 से लेके 300 का एरिया एक एक्ट कर सकता है रेजिस्टेंस, अगर ये 35 का बैरियर ब्रेक करता है। और मैंने आपको बताया ये वाला एरिया बहुत एक ज़रूरी होने वाला है रेजिस्टेंस जोन, जो कि bitcoin को ब्रेक करना बहुत ज़रूरी है। एंड सपोर्ट्स मैंने आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ कि हमारे पास कंफर्म सपोर्ट्स बैठे हैं जो यहाँ पे 1 और 2 जुलाई को कंफर्म हुए थे। सो ये 32,700 का एरिया बहुत ज़रूरी है। उसके बाद यही सब बेसिकली सारा जो है मेन bitcoin का जो चल रहा है चार्ट्स पे। अगर आप 1 आवर की एक्टिविटी भी चेक करें तो 1 आवर पे भी ये एक अच्छा सपोर्ट इसको यहाँ पे भी देखने को मिला है। ये जो एरिया मैंने मार्क किया था शॉर्टर टाइम फ्रेम में 34,440 से 35,552, बेसिकली 150 से लेकर $200 के बीच में ये एक सपोर्ट लेवल जो यहाँ पे इसको miniature support level 1 hour short of time frame में मिल सकता है, वो रहेगा। प्लस जो एक बहुत ज़रूरी बात करनी है ये है bitcoin का 1 डे चार्ट, और मैं इसको लेके जाना चाहता हूँ वीकली चार्ट पे। तो वीकली चार्ट पे मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जैसे कि हम देख सकते हैं सपोर्ट्स हमको, अगर आप डेली पे देखें तो डेली पे ये सारे MAs हैं, moving averages, daily moving average. अगर मैं डेली EMAs को दिखाऊँ आपको चार्ट पे तो कोई सारी डेली मूविंग एवरेजेस और एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज सारी ही ऊपर है, हमको कोई सपोर्ट देखने को नहीं मिल रहा है डेली चार्ट पे, जो कि इंडिकेट कर रहा है कैसे ऊपर का एरिया बहुत डिफिकल्ट होने वाला है bitcoin को जो है तोड़ने के लिए। प्लस अच्छी ट्रेड वॉल्यूम चाहिए होगी, और इस टाइम जो जहाँ पे थोड़ा लैक ऑफ कॉन्फिडेंस चल रहा है, लैक ऑफ इन्वेस्टमेंट्स चल रही है, उस टाइम में शायद ये एरियाज ब्रेक करने मुश्किल हो। बट अगेन bitcoin आने वाले दिनों में आपको वॉलेटिलिटी दिखाएगा, बट येस ज़्यादा आप एक्सपेक्ट मत करें कि बहुत जल्दी से मार्केट गिरेगा या बहुत जल्दी से ऊपर जाएगा। हाँ, गिरने पे गिर सकता है क्योंकि डेली पे हमको सपोर्ट नहीं है, कहीं पे भी कोई भी सपोर्ट नहीं है, आप देख सकते हैं। बट हाँ, रेजिस्टेंसेस बहुत हैं, तो मार्केट जो है ऊपर धीरे धीरे ही जाएगा। सो आप ज़्यादा वॉल्टिलिटी ऊपर की तरफ एक्सपेक्ट मत करें, आराम आराम से ही मार्केट ने मूव करना है। अगर एक अच्छी बाइंग इन्वेस्टमेंट हुई वो अलग बात है कि आपको एक बहुत बढ़िया पंप देखने को मिल सकता है डेली पे। बट अगेन अगर मैं इसको वीकली पे लेके जाऊँ तो वीकली पे हमारे पास कुछ अच्छी चीज़ें भी हैं जहाँ पे हमको कंफर्म्ड सपोर्ट्स मिल रही हैं। जहाँ पे अगर आप बात करें जो EMAs हैं, बेसिकली 55 डे मूविंग एवरेज आपको 32,000 के अराउंड यहाँ पे देखने को मिलती है, 32,300 के अराउंड, 32,700 के अराउंड। और यहाँ पे आपको ये देखने को मिलता है ये जो एरिया काफ़ी important moving average, weekly moving average आपको 31,473। सो काफ़ी अच्छी सपोर्ट्स हैं। अगर आप नीचे भी आएँ तो आपको EMAs देखने को मिलती हैं। और जो सबसे इंपॉर्टेंट सपोर्ट जहाँ से bitcoin कभी मतलब इससे नीचे लेके जाना तो इसको वर्स्ट के सिनेरियो में भी मुश्किल रहेगा, जो कि आपको 200 वीकली मूविंग एवरेज आपको मिलती है 13,000 का एरिया। वो तो चलो यार बहुत दूर की बात होगी। एंड मैं बात करता हूँ कि थोड़ा अगर आप बुलिश केस सिनेरियो देखना चाहते हो तो मैं बुलिश कब होऊंगा। हम हमेशा कहते हैं कि bitcoin जब 42,000 का एरिया क्रॉस करेगा, उसके ऊपर सपोर्ट कंफर्म करेगा डेली और 4 आवर चार्ट पे, तब हम कह सकते हैं कि हम थोड़े बुलिश हैं। बट अगेन जो मेरा बुलिश सिग्नल होगा वो रहेगा जो 20 मूविंग एवरेज है वीकली, वो बहुत इंपॉर्टेंट एरिया रहेगा मेरे लिए, जो कि अभी इंडिकेट कर रहा है 46,958, ऑलमोस्ट $47,000। तो जब इस एरिया के ऊपर आपको सपोर्ट कंफर्म होती हुई दिखे 4 आवर चार्ट पे प्लस 1 डे चार्ट पे, आप एक बुल्स मार्केट में फिर से काफ़ी ज़्यादा तेज़ी से प्रोसीड करेंगे, क्योंकि आप देख सकते हैं ये सारी जितने भी वीकली मूविंग एवरेजेस हैं और रेजिस्टेंसेज हैं उसमें सबसे वीकली में यही है जो सबसे ऊपर है एंड इसका ब्रेक होना काफ़ी ज़रूरी रहेगा। इसके ऊपर सपोर्ट कंफर्म हो गई तो हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं bitcoin फिर से जा रहा है अपने उसी एरिया की तरफ, नियर अबाउट 50 से लेकर 60,000 के एरिया में। तो यही था सारा मेरा बेसिकली जो मैंने आपको बताना चाहता था, सारी न्यूज़ वगैरह जो भी आपको मैं देना चाहता था। एंड I hope आपको सारी अपडेट्स पसंद आई होंगी और आप समझ गए होंगे जो मैं आपको समझाना चाहता था। अगेन अगर मैं कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ की बात करूँ जो कि इम्पैक्ट डाल रही हैं, एक तो सबसे बहुत पॉजिटिव न्यूज़ आई है जिसमें वीज़ा ने बोला है कि वो क्रिप्टो को बहुत ज़्यादा यूजेबल बनाना चाहते हैं किसी भी और करेंसी से। और वीज़ा ने रिवील किया है कि जो कस्टमर्स हैं $1 बिलियन से ज़्यादा क्रिप्टो एक्सपेंड कर चुके हैं उनके नेटवर्क पे एंड ये जो है क्रिप्टो करेंसीज डिसरप्ट कर सकती हैं $18 ट्रिलियन का कंज्यूमर का स्पेंडिंग मार्केट। तो वो चाहते हैं कि एक अच्छा इकोसिस्टम बनाएं जो कि क्रिप्टो करेंसी को और ज़्यादा यूजेबल बनाएं। एक बहुत पॉजिटिव न्यूज़ है वीज़ा जैसे एक बड़े आप कह सकते हो ब्रांड से, एंड बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ रहेगी इसी। और एक और न्यूज़ निकल के आ रही है जो थोड़ी सी अजीब सी है, और हमने पहले भी देखा है कि ईरान ने इलीगल क्रिप्टो माइनिंग प्रॉब्लम में बहुत ज़्यादा इंटेंसिफाई हो चुकी हैं और कंट्री वाइड स्प्रेड प्रोटेस्ट हो रहे हैं, लोग सड़कों पे उतर चुके हैं और प्रोटेस्टिंग हो रही है, क्योंकि हमको ऑलरेडी पता है ईरान में थोड़ा सा ब्लैकआउट्स और इलेक्ट्रिसिटी की बहुत ज़्यादा जो है प्रॉब्लम्स चल रही हैं, जिसके करके वहाँ पर काफ़ी टाइम तक जो हीट वेव है, एक तो सबसे बड़ी बात हीट वेव बहुत ज़्यादा है, गर्मी बहुत ज़्यादा है, जहाँ से लोग परेशान वैसे ही हैं, प्लस गर्मी की वजह से जो है पावर जो सप्लाईज में प्रॉब्लम हो रही होगी, बेबी जो हाइड्रो प्लांट्स हैं वो ज़्यादा प्रोड्यूस नहीं कर पा रहे हैं, जिसके करके ओवरऑल आपको एक ब्लैकआउट देखने को मिल रहा है ईरान में। उसके करके क्या हो रहा है, बहुत ज़्यादा लोग गुस्से में हैं कि जो क्रिप्टो करेंसी इलीगल माइनिंग हो रही है, जो इतनी ज़्यादा कंजम्पशन कर रहे हैं, जिसके करके और ज़्यादा ब्लैकआउट स्पेसिफिक एरियाज़ में देखने को मिल रहे हैं।
उसकी वजह से बहुत परेशान है और प्रोटेस्ट है वो पॉलिटिकल हो चुका है। जो प्रेसिडेंट ने उसने भी अपोलोजाइज़ किया और वो कह रहे हैं कि हम कोशिश कर रहे हैं कि हम कैसे इस सारे क्राइसिस से बाहर निकल सकते हैं। एंड यही सारा सीन है। हमने देखा है कि ईरान में ऑलरेडी सस्पेंड कर चुका है जो क्रिप्टो माइनिंग है सितंबर तक, ताकि वो जो ब्लैकआउट्स को है उसको टैकल कर पाए और सारे जो इश्यूज़ हैं वो ढूंढ रहे हैं इलीगल माइनिंग में जो रह रहे हैं, और वो 30 और वो जो 3 टाइम्स ज़्यादा बढ़ चुके हैं जितने भी रेगुलर माइनिंग फार्म्स हैं। जो रेगुलर माइनिंग फार्म है वो कम इलेक्ट्रिसिटी जनरेट और मतलब जो कम इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम कर रहे हैं, जो इलीगल हैं वो 3 टाइम्स ज़्यादा। सो एक मैटर ऑफ कंसर्न है। बाकी यही थी सारी updates and news, and I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ यार वीडियो को ज़रूर लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ और उनको भी बताएं कि क्या सीन चल रहा है मार्केट में bitcoin का और ओवरऑल मार्केट में कैसे अपडेट्स होंगे। एंड येस, अगर चैनल पे नए हैं और चैनल पे पहली बार ही आए हैं तो चैनल पे आओ, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि लेटेस्ट वीडियोस और अपडेट्स सबसे पहले पता चले। बाकी इस वीडियो के लिए इतना ही, मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक आप सब अपना ख्याल रखें एंड सी या।